सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। कारक प्रकरण चल रहा है और कारक प्रकरण में हमने चतुर्थी विभक्ति के बारे में अध्ययन किया है। आज भी हम, क्योंकि चतुर्थी विभक्ति, थोड़ा सा इसको बताऊंगा मैं अभी। चतुर्थी चतुर्थी विभक्ति जो है वो सारी विभक्तियों में इसमें ज्यादा सूत्रों का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो इसमें देखिए आप, आज हम दो से तीन सूत्रों के बारे में थोड़ा सा जानकारी प्राप्त करेंगे। उम्मीद है कि हमारी सारी वीडियो आपको सही से समझ में आ रही होंगी। अगर समझ में आती है तो लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, जिससे कि हमारा उत्साह बढ़े। तो पहला सूत्र ले लेते हैं, धारे ऋतुमर्णः। अब देखिए मैं इसको थोड़ा समझाऊंगा, बहुत सरल है, केवल एक ही प्रयोग किया गया है इसमें। धार धातु है एक, धारी, ये जो धातु है धारण करने से संबंधित है, और उत्तमर्ण, उत्तमर्ण, उत्तमर्ण मतलब साहूकार, साहूकार या इसको समझ ले ऋण देने वाला, वो कोई भी हो सकता है, ठीक है। दो ही चीज है इसमें, एक धार धातु है और उत्तमर्ण है। तो ऋण देने वाला जो है वो उत्तमर्ण है, इसकी संप्रदान संज्ञा हो जाएगी, ठीक। संप्रदान संज्ञा किसकी होगी? साहूकार की, जो ऋण देता है। जब साहूकार की हो जाएगी, लेकिन किसके साथ में, किसके संयोग में? जब धारी धातु होगी उसके साथ, ये दोनों ही जब दोनों मिलेंगे तभी इसमें इसकी संप्रदान संज्ञा होगी, अन्यथा की स्थिति में नहीं होगी। इसलिए ये सूत्र का निर्माण करना पड़ा। अब देखिए मैं इसका थोड़ा सा एक दो उदाहरण दूंगा, दो ही उदाहरण काफी है इसके, कुछ ज्यादा नहीं, इसलिए मैं जल्दी जल्दी तीन जो सूत्र हैं वो उनको बताने का प्रयास करूंगा। देवदत्त से सौ रुपए लेता है। अब देखिए रुपए लेता है। अब यहां ऋण शब्द का प्रयोग करें अथवा ना करें, मालूम तो है हमने कि सुने ऋण लिया, ठीक है, यहां अगर ऋण कर देंगे तब भी कोई बात नहीं है। तो यहां देवदत्त से सौ रुपए लेता है, कोई व्यक्ति है वो देवदत्त नाम के व्यक्ति से सौ रुपए लेता है, तो यहां साहूकार कौन है, ऋण देने वाला कौन है, देवदत्त है, ठीक है ना। जो व्यक्ति लेता है वो धारण करता है, उसको ऋण को धारण करता है, इसलिए वो धार धातु के प्रयोग में यहां जो साहूकार बना इसकी संप्रदान संज्ञा हो जाएगी और संप्रदान संज्ञा होने से चतुर्थी संप्रदान सूत्र से चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो क्या बन जाएगा, देव दत्ताय शतम धारयति, देवदत्ताय शतम धारयति। बस इतना सा प्रयोग है, बहुत ही सरल सूत्र था, ठीक है, लेकिन मुझे पूरा कराना है इसलिए मैं कोई भी सूत्र छोड़ नहीं रहा हूं। कर्म प्रवचनीय हमने सूत्रों को छोड़ दिया है, वो उसका एक कारण है, मैंने आपको बताया था मैं सारी विधियों को एक नई विधि से पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूं। तो कर्म प्रवचनीय द्वितीय में प्रयोग की जाती हैं, पंचमी प्रयोग की जाती हैं और सप्तमी प्रयोग की जाती हैं। तो मैं उनका कर्म प्रवचनीय जो सूत्र हैं उनका एक से दो वीडियो अलग से बनाने का प्रयास करूंगा, ये सारे कारक खत्म होने के बाद, ठीक है। चलिए, देवदत्ता शतम धार्यति, इस तरह से इसको प्रयोग करेंगे। एक उदाहरण और देख लेते हैं। नरेंद्र सुरेंद्र के पचास रुपए लिए बैठा है। नरेंद्र सुरेंद्र के पचास रुपए लिए बैठा है। अब देखो, नरेंद्र लिए बैठा है, ठीक है ना, नरेंद्र लिए बैठा है तो ये ऋणी हो गया, इसने उस ऋण को धारण किया हुआ है, अधमर्ण हो गया ये, उत्तमर्ण अधमर्ण दो होते हैं। अब सुरेंद्र के किसके लिए बैठा है, सुरेंद्र के लिए बैठा है, तो इसलिए यहां सुरेंद्र कौन हो गया, साहूकार हो गया। इसलिए साहूकार होने से, उत्तम वर्ण होने से ये संप्रदान संज्ञा हो गई और संप्रदान संज्ञा होने से चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। चलिए, नरेंद्र सुरेंद्राय पंचाशतम रूप्यकाणि धारयति। ठीक, तो ये बन गया नरेंद्रः सुरेंद्राय पंचाशतम रूप्यकाणि धारयति। सुरेंद्र जो है वो साहूकार है यहाँ, इसलिए इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तो इस सूत्र का मात्र यही मतलब है, जो साहूकार हो, जो देने वाला हो, उसमें धारी धातु के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। चलो हम अगले सूत्र पे चलते हैं। सूत्र है स्पृहे रीप्सितः। ठीक, यहां पर भी स्पृह धातु है और ईप्सित है। ईप्सित क्या मतलब है? इष्ट पदार्थ। ईप्सित को हमने पहले भी जाना है। तो स्पृह धातु के योग में ईप्सित के जो इच्छित पदार्थ है, याद रखना ईप्सित का प्रयोग क्यों किया गया है, जो पदार्थ है जिसको कोई चाहे, यहां लिख दूं मैं, है ना, इष्ट पदार्थ, जो भी पदार्थ है उसकी संप्रदान संज्ञा होगी। संप्रदान संज्ञा किसकी होगी? इष्ट पदार्थ की, जो आ, कोई व्यक्ति चाह रहा है उसकी। अब इच्छित चीजें दो प्रकार की होती हैं। इस पर धातु दो योगों में प्रयोग की जाती हैं। नंबर एक, चाहना, सादा चाहना, यानी कि केवल इच्छा है बस। दूसरी होती है विशेष चाहना, विशेष जिस चीज को चाहा जाए, विशेष चाहना यानी कि उसको फिर चाहिए। जैसे फूल को चाहता है तो केवल चाहने अर्थ में उसको फूल को तोड़ने की आवश्यकता नहीं, केवल चाह रहा है, वो अच्छा लग रहा है उसको, इच्छा है उसकी थोड़ी सी, है ना। लेकिन विशेष इच्छा, फूल को विशेष चाहता है तो वहां पर वो फूल तोड़ लिया जाएगा और अपने पास रख लिया जाएगा, वो उसका नियम है। ठीक है, विशेष चाहने में चीज वस्तु को प्राप्त करना, और सादा इच्छा है केवल सामान, तो उसमें केवल चाहा जाता है, उसकी आवश्यकता नहीं होती। फूलों को चाहता है, ठीक है। अब विशेष चाहने में याद रखना, द्वितीय विभक्ति हमने पढ़ी थी ईप्स ततम, वहीं पहुंच जाएंगे हम, लेकिन आप जाकर के उसको देख लें, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। फूलों को चाहता है तो यहां केवल फूलों को चाहना है, इसलिए यहां पर क्या हो जाएगा, संप्रदान संज्ञा हो जाएगी, लेकिन किसकी होगी, इष्ट पदार्थ की, जो चाहा जाए। यहां और लिख दूं मैं, जो चाहा जाए, ठीक है। तो फूल यहां पर चाहे जा रहे हैं तो क्या बन जाएगा? पुष्पेभ्यः स्पृहयति, बस पुष्पेभ्यः स्पृहयति। इस तरह से ये केवल इसमें स्पृह धातु के योग में जिस वस्तु को छाया चाहा जाए उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। अर्थात इसकी पहले संप्रदान संज्ञा होगी, फिर चतुर्थी संप्रदान से इसकी संप्रदान चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। देखिए, राधीक्ष यो यस्य वि प्रश्न। हालांकि ये कहीं भी इनके साथ इसका सूत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है, ये दो तीन सूत्र और हैं उनके बाद ये सूत्र का प्रयोग किया जाता है, लेकिन मुझे केवल सूत्रों को समझाना है, डिटेल में समझाना है, तो छोटे छोटे सूत्रों को छांट करके मैं लिख लिया है। जैसे कर्म प्रवचनीय मैंने छोड़ दी है, वो आगे बताने का प्रयास करूंगा, ठीक है। तो यह राध और ईक्ष दो धातु हैं, और ईक्ष, इन दोनों धातुओं के योग जब बन जाए, ठीक है, यस्य विप्रश्ना, यस्य मानी जिसकी, काकी के, है ना, विप्रश्ना, विप्रश्ना का मतलब है बहुत सारे जो प्रश्न किए जाएं, यहां बहुत अधिक प्रश्न, बहुत प्रश्नों के योग में, बहुत प्रश्न, बहुत प्रश्न किए, ठीक है, बहुत प्रश्न रहने देता हूं, इसका अर्थ ही लिख देता हूं, ठीक है, बहुत बहुत प्रश्न, विप्रश्न का मतलब बहुत सारे जो प्रश्न होते हैं, बहुत प्रश्न, इसका अर्थ है सीधा। अब बात आती है कि मतलब क्या है, जिससे बहुत सारे प्रश्न किया, बहुत से प्रश्न किए जाएं उसकी, थोड़ा यहां ध्यान दो। अब इसका मतलब बहुत प्रश्न क्या है, जिसके विषय में, यहां पर मैं लिख दूं इसको, है ना, जिसके विषय में बहुत प्रश्न किए जाएं उसकी संप्रदान संज्ञा होगी। इसलिए इसको मैंने लिया था यहां, क्योंकि जब धातु का योग चल रहा है तो ये मन मस्तिष्क का एक नियम है, हम जिस ढर्रे पे चलते हैं वो उसी को हम स्वीकार जल्दी करता है। तो यहां राध और ईक्ष धातुओं के साथ जिनका प्रयोग कब किया जाता है, जब किसी के विषय में बहुत सारे प्रश्न किए जाएं जिसके विषय में उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाती है, संप्रदान संज्ञा, ठीक, उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाएगी और उससे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। मैं इसके एक दो उदाहरण देने का प्रयास करूंगा, आपको समझाऊंगा भी उसमें थोड़ा सा। देखिए, पिता पुत्र के विषय में पूछता है, थोड़ा ध्यान देते चले जाएंगे। पिता पुत्र के विषय में पूछता है। आप भी, मैंने बताया ना, मैं जो बनाने का प्रयास करता हूं, जो बातें, वो आप भी उस वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। पिता पुत्र के विषय में पूछता है। अब यहां बहुत सारे प्रश्नों की बात आ रही है। अगर एक प्रश्न हो केवल तो समस्या कोई ज्यादा गंभीर नहीं है। यहां बहुत सारे प्रश्न है, तो इसके लिए बताने के लिए, जैसे उदाहरण के तौर पर जो पिता हैं वो अपने बच्चे के बारे में जानने के लिए कि अध्ययन इसका अच्छा चल रहा है या नहीं चल रहा है, वो विद्यालय जाते हैं। विद्यालय जाते हैं और उनके जो कक्षा अध्यापक हैं उनसे अपने पुत्र के बारे में बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं कि ये उद्यम तो नहीं करता, ये सही से पढ़ता है या नहीं पढ़ता, इसका लेख कैसा है, इसको याद करके सुनाता है या नहीं सुनाता। ऐसे बहुत सारे जो प्रश्न किए जाते हैं, तो किसके विषय में प्रश्न किए जा रहे हैं? पुत्र के विषय में प्रश्न किए जा रहे हैं, इतना याद रखना, ठीक है। या इसको दूसरे उदाहरण से भी देख सकते हैं आप। मान लीजिए उसका पुत्र थोड़ा मानसिक रूप से गंभीर उसको बीमारी हो गई है, तो पिता अपने पुत्र के बारे में डॉक्टर से जो पूछता है प्रश्न बहुत सारे कि इसको इस तरह से कैसे बीमारी हो गई और इसका इलाज संभव है या नहीं, या और हमें किस किस किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, इस तरह से वो प्रश्न पर प्रश्न प्रश्न पर प्रश्न पूछे जाएं, और किसके विषय में? पुत्र के विषय में, तो यहां उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाएगी और उसे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो बता बनाते हैं इसको, पिता पुत्राय। अब इसमें दोनों ही प्रश्न, अब थोड़ा सा यहां बताता चलूं, ये दोनों का ही प्रयोग कर सकते हैं, राध राध का भी और ईक्ष का भी, ठीक है। राध्यति और इसमें मैंने बनाए दे रहा हूं ईक्षते, दोनों का मतलब हो जाएगा कि उनके विषय में प्रश्न पूछते हैं। तो पिता पुत्राय राध्यति ईक्षते, ठीक, इस तरह से इसको प्रयोग करते हैं। एक उदाहरण और देखेंगे, कृष्ण के विषय में पूछता है, ठीक है। अब यहां बात समझ लीजिए, यहां कृष्ण के ही विषय में पूछता है, तो कृष्ण मुख्य है यहां, कृष्ण के विषय में पूछता है। आपको शायद सभी जानते ही हैं इस बात को, जो हमारे जो इष्ट हैं योगेश्वर कृष्ण हैं, वो उनके बारे में बहुत सारी किंवदंतियां हैं। योगेश्वर भी माने जाते हैं, ये भी माने जाते हैं कि बचपन में बड़ी शरारतें करते थे और उनके जो जो ग्वाले नहाते थे, स्त्रियां नहाते थे, उनके कपड़े लेकर भाग जाते थे और इनकी सोलह हजार समथिंग स्त्रियां भी बताई जाती हैं। तो उनके विषय में क्या ये ठीक है किंवदंतियां या सही हैं या नहीं है, कोई व्यक्ति उनके विषय में प्रश्न पूछता है तो उनके विषय में एक प्रश्न न पूछ करके बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं कृष्ण के बारे में, वहां पर ये विषय बन जाते हैं बहुत सारे प्रश्नों के, तो इसलिए इसमें संप्रदान संज्ञा हो जाती है और उससे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो क्या बन जाएगा? कृष्णाय राध बना लो, राध्यति, और ब्रैकेट में लिखे दे रहा हूं इसको मैं ईक्षते। ठीक, इस तरह से ये मैंने तीन जो सूत्र थे उनको समझाने का प्रयास किया। उम्मीद है आपको सही से समझ में आ गया होगा। आज इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।